प्यारे बच्चों नमस्कार, मैं सूर्य प्रकाश ADARSH VIDYA MANDIR MOUNT ABU। तो भाई आज की संस्कृत की ऑनलाइन क्लासेज में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने पढ़ी थी संधि, और संधि के अंदर हमने पढ़ा था यण संधि, इको यणची, एक ही जगह पे यण हो जाए आच परे। तो अब यहाँ पे आज हम पढ़ेंगे वृद्धि संधि। वृद्धि संधि के अंदर क्या होता है, वृद्धि होती है। तो और वृद्धि क्या होती है, कैसे होती है, वो ये सूत्र से हम पढ़ेंगे। तो ये सूत्र कहता है वृद्धि रादैच, वृद्धि यानी कि वृद्धि हो जाए, आत यानी कि आ की, ऐ का मतलब ऐ और च, ये ऐच है जिसका मतलब बनेगा ऐ और औ, जो हमने आपको प्रत्याहार करना सिखाया था, तो ये प्रत्याहार के अंदर आता है। तो ये सूत्र कहता है कि भाई ए सॉरी ए आ के बाद में अगर ए आई हो या फिर ओ औ हो तो उनकी जगह पे आ ऐ तथा ओ औ की औ हो जाएगा। और ये जो आ ऐ और औ है इन तीनों की वृद्धि संज्ञा हो जाएगी। वृद्धि संज्ञा होने का मतलब क्या है, आ ऐ और औ इन तीनों का नाम है वृद्धि, यानी कि जहां भी दोनों को पूर्व और पर, यानी कि पहले वाले को और लास्ट वाले को मिला के आ ऐ और औ जहां भी बनेगा ना वहां पे होगी वृद्धि संधि, यानी इन तीनों का नाम ही वृद्धि है। अभी हम देखते हैं वृद्धि संज्ञा किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या होती है। तो संधि करते समय जब अ या आ के बाद में ए या फिर ऐ हो, ओ या फिर औ हो, या फिर क्या हो, री हो, तो उन दोनों के स्थान पर, दोनों के स्थान पर मतलब ए और ए के स्थान पर, ए और ऐ के स्थान पर क्या होगा, ऐ हो जाएगा। ए और ओ के स्थान पे, ए औ के स्थान पे, या फिर आ औ के स्थान पे, इनके स्थान पे क्या होगा, औ हो जाएगा। और ए आ के बाद में अगर री हो तो उसके स्थान पे आर बन जाएगा। ठीक है, अब ये होगी इसकी परिभाषा। परिभाषा के बाद में कुछ उदाहरण है, जैसे ये लिख ये लिख रखा है कि अ आ के बाद में अगर ए या फिर ऐ हो तो दोनों के स्थान पे ऐ होगा, वही ऊपर वाली बात है, सेम टू सेम। अ आ के बाद में ओ और औ होगा तो इनके स्थान पे बनेगा औ। अ आ के बाद में री या फिर दीर्घ री होगा तो उनकी स्थान पे बनेगा आर। अब कुछ उदाहरण लिए मैंने यहाँ पे, तो उदाहरण के अंदर सबसे पहले है अ आ के बाद में अगर ए आई हो तो आई बनेगा। कैसे बनेगा, जैसे एक जमा एक एकैकः, सदा जमा एव सदैव। ठीक है, ये हो गए ए आ के उदाहरण। इसके बाद में ए आ के बाद अगर ओ या फिर औ हो तो क्या होगा? ए आ के बाद में अगर ओ औ हो तो दोनों के स्थान पे औ हो जाएगा। जैसे जल जमा ओघ जलौघ, महा जमा ओघ, ये औ नहीं है, कटा हुआ है, महा जमा ओघ महौघ, महा जमा औषधः महौषधः। ठीक है भाई, यानी कि आ और औ मिलके औ बन गया, यहाँ भी आ और ओ मिलके औ बन गया, ए और ओ का मिलकर भी औ ही बनेगा। यहाँ पे आ और ए का ऐ बनेगा, ए और ए का ऐ बनेगा। और एक उदाहरण और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मत जमा ऐक्यम, यहाँ पे ए और ऐ है तो इन दोनों को मिलाकर भी ऐ बनेगा। क्या बनेगा? मतैक्यम, मतैक्यम। ठीक है भाई, ये बन जाएगा। अभी इसके बाद में हम आगे देखते हैं री का उदाहरण। अगर ए आ के बाद में अगर री पड़ा हो, ये री पड़ा हो तो उन दोनों के स्थान पे आर बनेगा। जैसे प्र जमा रिच्छति प्रारच्छति, प्र तो ये था ही, अब इसका बन गया री का आर, प्रार क्षति, ये क्षति बस गया, तो ये टोटल बना प्रारच्छति। ठीक है, तो भाई आज की इस वीडियो में हमारी ये वृद्धि संधि पूरी हो चुकी है। तो बाकी का जो है संधि वो हम अगली वीडियो में करेंगे, अयादि संधि। ठीक है भाई, तब तक के लिए धन्यवाद।